टीक है तो इंडट्रेंस आफ ट्रांस्मिशन लाइन में मैंने आपनों को टीन पार्ट बताये थे एक टार की इंडटेंस एड़िशन पर ट्री तीन अलग अलग तो फ्लॉक्स लिंकेज शॉर चाहिए इसके रेडियस बिया रहे है इसके रेडियस बिया रहे है और इंड़नों को भीच के ते डिस्टर्स है वो डी है इस इनक्तर a एक इनक्र बी कि इसकंदर करन्ट जा रही है i1 इसकंदर करन्ट जा रही है i2 वे i2 इपकोल to minus i1 यह सकंदर i2 जा रही है और i2 is equal to minus of i1 रेटर्न पहर्ट अब ऐसे में आपको निगालनी है L A L A is equal to shy A upon I A इसको I A बज़ेते हैं I A जिससे I B I B is equal to minus I A shy A upon I A और shy A is dependent upon three factors shy A internal plus shy A external plus shy B external इतना आपनों को अगर clear है then we can move forward इसमें I 2 I B is equal to minus of I A or shy A is equal to shy A internal plus shy A external plus shy B external, okay. हर एक शाई A internal और शाई A external निकालने करे पांच सेप में, फाई सेप्स, देखें पहले जो conductor A है उसको अगर आप देखें आपको दिखाई देगा यह, इसके अंदर का फ्लक्स आपको निकालना है, अंदर का फ्लक्स निकालने का तरीका क्या है, किसी भी पर्टिक्लर रेडियस पे, अगर इसका रेडियस टोटल है आए र, आपको तो x distance पर, एक, consider a thin shell, shell एक consider करिए और इस shell का जो thickness है, that thickness is dx, और इस shell की जो दूरी है, this is x, और इसके radius, that is radius is r, इसना होगे, ठीक, it's basically comprised of five steps, इस पूरे के अंदर करेंट अकर जा रही है आई, तो आपको परे निकालना है, करेंट की वल्यू आई, फिर hx, bx, d5, d shy, और फिर शाई, और फिर शाई, यह process है, six steps, six steps में, I, मैं दोनों चीजों को साथ साथ में लेके चलूं तो ठीक है, क्योंकि basic derivation में प्राप्लम यह हो जाती है, लड़कों को समझ में नहीं आता कि चल क्या रहा है, कहां से start किया, कहां खितम किया, तो I am trying to make sure कि आप सब लों को समझ में आजा कि derivation क्या है और कैसे बड़ कर रहा है, लेकिन मतलब इसकी significance क्या है, जाएता लोगों को समझ में नहीं आती है, लेकिन अभी एक और step करूँ, मैंने बिना ही explain करें, अभी आपको explain में नहीं कर रहा हूं कि आपने काम क्यों कर रखा है, लेकिन अगर में एक step और कर दूँ, जो shy A internal निकालने के बाद में जो आने वाला है, तब वो step अगर अभी कर दिया जाए, तब आपको लिंक समझ आजाएगा कि आपको यह काम क्यों कर रहे हैं, ठीक है, तो दूसरा जो आप consider कर रहे है, वो basically क्या है, जो connector है, connector अगर मान लीज़े ये है, इसके निता करन जा रही है I A, आपको इसमें निकालना shy A external, बाहर वाला flux, तो आपको आपको अभी भी यह समझ में निया है कि यह क्यों करा गया है, यह समझ में आजाएगा है यह वाला काम करना है दोनों कहनदा, अगर आपको internal flux निकारना है तो जो connector है बाद आपको यह connector का diameter इसमें जादा दिखा रहा है, वो खाली जूम आपको रखा है जूमिंग कर रखी है, दोनों का diameter बरावर है, और जितना flux निकारना है उस उतने flux में से linkages कितनी हो रही है, बस यह निकालना है, X क्या है, X is distance X, variable distance X है, कोई भी considered distance X है, इस X दूरी पर यह shell आपको consider किया है DX, तो ऐसे में इसका फादा क्या होने वाला है, कि जब आप इसको integrate करेंगे, पहले यह निकालेंगे कि इस shell के across, this is thickness is DX, negligible है, इसमें से कितना flux बार की तरह निकल ला है, और यह बार जब आपने वह निकाल दिया उसको एक्स को यहां सही यहां तक integrate कर देंगे, तो कहां सक कहां तक integrate हो जाएगा, एक्स जो कहां सक कहां तक integrate हो जाएगा, integration की limits, 0 to R, that's correct, 0 to R, यह कहां सक कहां तक होगा, R to infinity, that's correct, R to infinity, यह distance अगर यह R है, तो यह R से इस पॉइंट से लेकर करके infinity तक यह बारा हो जाएगा, और ऐसी तीसरा बार दिनकल के आएगा, वह बारा क्या है, उस में automatically समय आजाएगा, तीसरे बारा भी देखी लिए, तीसरे बारे केस में क्या हो रहा है, कि दो connectors है, इन दोन दोनोंके बीच के distance अज़र इस दी तो इसमें लिमिट्स हो जाएगा, क्या हो जाएगी, डी से लेकर के infinity तक कि तो इसकी लिमीट्स डी से infinity तक हैं, इसकी limits R से लेके infinity तक की हैं और इसकी limits 0 से लेके R तक की हैं ठीक अब जाखिए इसमें भी इसमें भी तीसरे में भी तीरों में आपको यही वाले steps follow करने हैं बस that's all लेकिन तीसरे में की करने की ज़रोत यह नहीं है कि अगर आपने external flux एक बार इसका निकाल दिया external flux का मतलब क्या है अगर आपने इस case में d shy की value अगर निकाल दी तो shy internal के लिए all you need to do is you have to integrate d shy from the limits between the limits तो shy external sorry complete shy यह बोल देता है shy d shy अगर दे रखा है तो d shy से shy निकालने के लिए खाली इसको integrate करना पड़ता है you just have to integrate d shy between the limits तो इसको अगर आप आप से लेकिंफिनिटी तक कर रहे है तो इस case में shy की value हो जाएगी यह जी होगी d shy this will be from d to infinity दो नो difference देख लिए अगर आपने अबद d shy निकाल कर रख दिया इस case में external flux का तो खाली इसके और इसके case में इतना difference आएगा है कि इसकी limits अगर आर से infinity तक की है तो इसकी limits जोए dc infinity तक की बसे तना difference आएगा ठीक है now let's see इसके case में जो limits आएगी वो जीरो से लिकार तक की हो जाएगी बस यह देखो आई इस पूरे की जो current density है current density कितनी हो गई current अपॉन area cross section area cross section area अगर r radius है तो cross section area किता हो जाएगा area pi r square ठीक है तो i upon pi r square is equal to इसके अंदर जितना current जा रहा है इस shell के अंदर जितना current जा रहा है that is i x this is equal to i x upon pi x square यह x to a subscript है current density uniform है current density uniform है इसके मतलब पूरा current का पूरा area ले ले या इतने वाले current का इतना वाला area ले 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 current density बराबर निकल के आने चाहिए current density अगर बराबर निकल के आ रही है तो इससे आप i x की वेली निकाल सकते है इसके इसके वेली कित्ती हो जाएगी i x is equal to i into x square upon r square ठीक तो इस तरह से i x is equal to i into x square upon r square current density इसके निकाल लगी है So, i x equal to i x square upon r square this is obviously, ampere ही h x formula that is current upon 2 pi into distance, this is the field strength, field strength की का जो दिफिशन होते है, that is current upon 2 pi into distance which is equal to current के वेलु कित्ती है, I x upon 2 pi x, distance के तना हुआ? X, यह जो I x distance है, तो फिल्स्रेंग्थ कहने का मतलब क्या है, अभी मैं भी मैं देस्क्राइब निक रहा, I x की वजे से, इस current I x की वजे से, जो फिल्ड स्रेंग्थ बन रही है, at a distance of x, वो कितनी है, उसके formula यह, I x की वेलु कित्ती है, I x square upon r square, this is equal to I x square upon 2 pi x into r square, और यह x और यह बाला कट जायागा, ठीक, so I into x, यह I x अलग है, और यह I subscript x है, दोन में difference से दान दिएगा, this is I subscript x, this is I x, मैं इसको बढ़ा करके बनाऊ, इसको बाला कम, this is like this, this is this, I subscript x is equal to I x upon 2 pi r square, इसको बढ़ागा, बीच को कानने है, B x equal to mu not mu r h x, बादाब है, h x के जो unit, यह, that is ampere turns per meter, ampere turns per meter, b x value that is mu naught mu r h x or air case may mu r is considered to be equal to 1, so mu r is equal to 1 to b x value mu naught h x or mu naught value mu naught is equal to 4 pi into 10th power minus 7 constant or just 4 pi into 10th power minus 7. So, this is equal to mu naught i x upon 2 pi r square b x magnetic flux density that is Weber per meter square. So, this is itna Weber per meter square. Itna Weber per meter square. D chi, D phi. This cylindrical shell में, cylindrical shell, this circular shell of length 1 meter, this is circular shell of length 1 meter. This is magnetic flux density. This is field intensity. This is flux density. Flux density मान लीजिए, holocylinder लिया, उसके अंदर holocylinder के अंदर electrons भर के चल ले थे, बढ़े हुए थे पूरे में, and they were moving. वो जो मूव कर रहे है, that current is i x. ठीक है? किसी भी shell में, जितनी current जा रही है, उसकी वजए से कितना flux बाहर निकर लाया है, चानों तरफ, मतलब अब यह समझ लीजिए कि मान लीजिए यह shell है, तो cylindrical shell जो है, उसमें से हर तरफ, जितना flux निकर लाया है, जितना cell को काटता हूँ, जितना flux निकर लाया है, that is basically d phi and that is given as b x, b x into 1 meter length, ठीक है, 1 meter length into d x, which is equal to mu naught i x d x upon 2 pi r square, इतना क्या होगा, this is weber per meter, weber per meter, weber per meter इस बिसकरी weber, इतने weber, हम अल्री जो निकाल लेए हैं, that is d 5 per meter length, एक meter length की ली इतना निकल के आ रहा है, this is basically weber, इतना weber निकल के आ गया, और this flux, यह जो पूरा flux में निकाला है, this is linking with only i x, उसके अंदर का जो current है, उस शेल के बाहर कितना flux निकल ला है, that is linking with only the current inside the shell, जितना इसके बाहर का जितना current जा रहा है, उसका कोई भी flux से कोई लेना जेना नहीं है, तो इसी में यह पूरा i हमारे काम का नहीं है, हमारे काम का क्या है, i subscript x, जो यह था, i x square upon r square, यह हमारे काम का था, So, d psi is equal to mu naught i into x square upon r square, x square upon r square into x upon 2 pi r square, 2 pi into r square, which is equal to mu naught i x cube upon 2 pi r to the power of 4, इतना इसके units का है, Weber turns, Weber turns, इतना Weber turns, Weber turns, of course d x, d x, mu naught i upon 2 pi r 4, यह पूरा पूरा बहार है, अंदर जर्दर उनली x cube, x cube को integrate कर दीजे, इस्टेप में खाली i की जगह है, i x रख दिया है, इस्टेप में खाली, इतना था काम किया है, इसमें जो पूरा i था, पूरे i की जगह पे, खाली i x रख दिया है, i x equal to i square upon r square, यह, बागे सा को similar है, same, ठीक, and that is it, psi internal, psi a internal is equal to d psi integrated from 0 to r, integrate करके, पताये में को जल्दी से, खाली x cube को integrate करना, x cube के integration क्या हो जागा, x to power 4 upon 4, बस और x to power 4 में उसमें एक बार रखना है, जीरो बार जीरो जीरो बाला बचेगा, r4 बचेगा, r4 बचेगा, r4 र4 रखना, orally फालो गया, but anyway फिर भी कर लीजे, मैं, कर लीजे, कर लीजे, मैं, इसकी value कितनी हारी है, इसकी, mu 0 i upon 8 pi, that's all, mu 0 i upon 8 pi, this is mu 0 i upon 8 pi Weber turns, mu 0 ki value 4 pi into 10 to power minus 7 है, तो इसकी value कित्ती हो जाती है, कित्ती हो जाती है, i by 2 into 10 to power minus 7, this is equal to half i into 10th power minus 7, Weber turns, तो ये हो गया, psi a internal, ठीक है, we will continue, जल्दी से कर देते हैं, पूरा खतम कर देते हैं, अब आता है, ये वाला पार्ट, अगें इसमें ये वाला ध्यान दखिएगा, डी शाई को इसमें आर से लेके infinity तक करना है, ठीक है, इसमें आई एस की value निका लिए लिए इसमें इसकी value कित्ती होगी, इस condition में ix की value कितनी होगी, इतने मोटे conductor के अंदर इतनी सारी current फैली हुई थी, उसमें से आपने थोड़ा से हरी ले तो इसके अंदर कम current थी, इस पूरे system के अंदर current कहां है, इसके अंदर, किसके बाहर कोई current है, तो ix की value कित्ती हो जाएगी, 0 नहीं, जितनी बची current जित इसके अंदर, i ही है, बस खाली, इतनी current उसके इंदर जाएगी, तो i is के अंदर जाएगी, इसमें i रहागी, in that case, hx की value कित्ती ही निकल के आएगी, hx की value कित्ती ही निकल के आएगी, hx की value निकालो, current upon 2.2 distance, current is i upon 2 pi x, ठीक है, this is ampere transfer meter, ampere transfer meter, यह hx की value हो आगी, bx की value कित्ता हो जाएगा, bx is mu naught hx, इतना complicated है निकला लग रहा है, गिनी जुनी 3-4 steps है, that's all, well 6 steps है, mu naught hx, इतना weber per meter square, so this is equal to mu naught i upon 2 pi x, weber per meter square, d phi, d phi कित्ता हो जाएगा, is bx into 1 into dx, weber, bx की value जे रही, so mu naught i upon 2 pi x, dx, this is equal to mu naught i upon 2 pi x into dx, weber, which is basically equal to d chi, क्योंकि current है इतना, current तो कम होई नहीं नहीं, current जितना भी था, कुल्म लागे इतना ही था, इतना कम हो रहा है नहीं, जादा हो रहा है, this is also equal to d chi, so chi external is equal to this integrated from r to infinity, mu naught i upon 2 pi x, dx, which gives you mu naught i upon 2 pi bhaar, mu naught i upon 2 pi log, log x from r to infinity, 1 upon x का कितना हो जाता है, log x हो जाता है, log infinity, not different, तो आप इतना भी छोड़ दीए, cancel कर जाएगा बादम जाएगर जोगा, अगर इसका इतना निकल के आ रहा है, mu naught i upon 2 pi, log x to the from r to infinity, तो इसके में क्या फरफ पढ़ने माला है, chi b external is equal to, same thing, mu naught i upon 2 pi, log x from d to infinity, बास, खाली इतना सफार अगे, इन दोन मा खाली इतना सफार अगे, ठीक, अब, अब, अब इंडुक्टर्स अगर आप निकालते हैं, then, chi a, chi a is equal to, by the way, this current is i b, ये current i b है, और ये current कौन सी है, i a है, ठीक है, conductor a में जदिनी current जारी, that was i a, दूसरे वाले में जारी, that was i b, जो भी current उसके अंदर है, और क्योंकि ये तो flux निकल के आ रहा है, यो उसकी current के वज़े से, ये current जो निकल के आ रहा है, इसकी current के वज़े से, ये, so chi a is equal to, पैला बाला, हाफ i, mu not i upon 8 pi लिखोना, mu not i upon 8 pi, हरत का कमन निकल जागा, mu not i upon 2 pi, this is equal to, chi a internal, plus chi a external, plus chi b external, which is equal to, mu not i upon 8 pi, plus mu not i upon 2 pi, log, this is i a by the way, this is also i a, log x r to infinity, plus mu not i b upon 2 pi, log x d to infinity, और by the way, इसमें आपको ये वल चीज, याद रखनी है, कि i a और i b, कि दोनों, i a is equal to minus i b, तो इस केस में आप यावे क्या कर सकते हैं, इसको, इसको i a कर दीजे, और इसको कर दीजे क्या, माइनस, अब mu not i upon 2 pi, अगर आप कॉमन निकालने, आप कॉमन आपको अपन, मुन आपको अपन 2 pi, कॉमन आपको अपनिकालिया, and this is 1 by 2, 1 by 4, that is correct, 1 by 4, plus log infinity minus log r, log infinity minus log r, minus, क्या हो जाएगा, log infinity plus log d, यह दोनों कैंसल कर जाते हैं, तो यह दो हो गया, log d by r, तो यह दो हो गया, log d by r, 1 by 4 का, 1 by 4 को ऐसे लिख सकते हैं, log e to the power minus 1 by 4, 1 by 4, 1 by 4 हो गया, log e to the power minus 1 by 4, plus log of d by r, इसे multiply कर सकते हैं, तो तरीका बिसके लिए क्या होता है, e to the power 1 by 4 को उपर नहीं नीचे रखते हैं, तो नीचे एस की वेरी किनी हो जाएगी, e to the power minus 1 by 4, so this is equal to mu naught i upon 2 pi, log of d upon r into e to the power minus 1 by 4, ठीक, r into e to the power minus 1 by 4 को कहते हैं, r dash, this is known as geometric mean radius, इसको हम कहते हैं, r dash, r dash, where r dash is gmr, geometric mean radius and that is equal to r into e to the power minus 1 by 4, यह होता है, this is the r dash, और this is basically shy a, यह आई अगर शाई आई अगर यह है तो एले की वेली क्या है, सबसे पहले जो steps लिखे थे, सबसे पहले, la is equal to shy a upon i a, तो इसमें से i a अगर हटा दिया जाए, तो बचावो जितना है, that is equal to la, so la is equal to this, mu not upon 2 pi log d by r dash, यह होगय, or la ki value अगर यह होगय, the loop inductance, loop inductance is equal to la plus lb, is equal to 2 into la, कि खड़म कि वे डन तो यह पूरा डिर्वेशन जो है यह पहरी बार देखने में आपको बड़ा लगेगा इस्पेशली खासों से जिस तरह से किताब में दे रखा है सब सस्पेंस की तरह से खुलता जाता है सस्पेंस अब नौमली किया ह Keys यह वा बापस यह पर आप अम् enlightened those एक होता यहां से यह कर नबस्य करते हैं करते करन दो पहुंसते आपको कुछ भी नहीं पता कि आप क्या कर रहे हैं उसने निकाल दिया belongsुत जाही क्यों है कहां से आगा विए कुछ No Cong。 उसके वाद मेरे देट कि ऊदिए उसक eruption यह नी का झा शुदू पर यह कर लेगा। रहुचि लिए यह भी वह जो खानुति उसके आ के कार देंए work यह कर देख को से का था बहुत मैं इसको छटा स्टेप नहीं मानता हूं कि international integration यह सिका integration यह सिर्ट इख कर फोल यह स्टेप यह एक स्टेप तो पांश एक स्टेपप है आई एकस अचे क्रेट जानेपर यह यह आपको इसमें 2.2 डिस्टेंस यह एस फर्मॉर्स को याद रह सकता है और आइस के वर्यू आपने काली लेंगे अगर इतने चार सिंपल सिंपल फर्मॉर्य याद रख दें तो खाली आपको एक बड़ा भारी काम करना पड़ेगा कि सारी वर्यू सही सही रखनी पड़ेंगी बस बागी डिर सिंपल सेले करना पत्तत्तों